तुम्हें कोई और देखे तो जलता है दिल, बड़ी मुश्किलों से फिर संभलता है दिल।
दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने गाने को मिक्स कर सकते हो। अगर आपने कोई गाना बनाया है तो उसको कैसे मिक्स कर सकते हो ये मैं आपको बताऊंगा। और इसके लिए मैं आपको सिंपल टिप्स दूंगा जिसके थ्रू आप जो है मिक्स कर सकते हो अपने वोकल को, और वो कौन सा टेक्निक है जिसको इस्तेमाल करके हम लोग जो है वोकल को मिक्स करते हैं या म्यूजिक को मिक्स करते हैं, वो भी मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। तो इस वीडियो में बने रहना। दोस्तों अभी जो आपने वोकल सुना ये मैंने मिक्स किया था और इस वोकल में क्या प्रॉब्लम थी वो भी मैं आपको यहाँ पर पहले बता देता हूँ। ये जो वोकल मुझे भेजा था शाहरुख ने भेजा था, और जब मुझे ये वोकल भेजी गई थी उस समय उसके गले में काफ़ी ज़्यादा खराश थी और उसे सर्दी जुकाम भी लगी हुई थी, जिस कारण से उसे उसी समय जो है ये अनप्लग टाइप का सॉन्ग भी डालना था, तो उसने मुझे भेजा था। और दूसरी प्रॉब्लम इस वोकल में ये थी कि जो वोकल मुझे भेजा गया था इसके अंदर खराश काफ़ी ज़्यादा थी, तो इसको मैंने ठीक कर दिया है बहुत हद तक। और क्योंकि ये अनप्लग टाइप का सॉन्ग है तो ये जो सॉन्ग है ये मुझे भेजा गया था कि अर्जेंटली मुझे बनाकर भेजिए, तो मैंने इसको अर्जेंटली ही बनाकर भेजा था।
तुम्हें कोई और देखे तो जलता है दिल, बड़ी मुश्किलों से फिर संभलता है दिल।
दोस्तों अभी जो आपने मिक्स वाला वोकल सुना इसके अंदर अभी मैंने मास्टर का चैन ऑफ कर रखा है और एक बार मैं आपको ये ऑन करके भी सुना देता हूँ कि अभी कैसा आउटपुट हमें सुनने को मिल रहा है।
तुम्हें कोई और देखे तो जलता है दिल, बड़ी मुश्किलों से फिर संभलता है दिल। क्या क्या जतन करते हैं तुम्हें क्या पता, ये दिल बेकरार कितना ये हम नहीं जानते, मगर जी नहीं सकते।
तो अभी आपने वोकल सुना जो कि मैंने मिक्स किया हुआ था और मैं इसको यहाँ से बंद कर रहा हूँ। तो अभी बात करते हैं कि इसमें मैंने क्या क्या इफेक्ट प्रोसेसिंग किया है। दोस्तों इफेक्ट प्रोसेसिंग बताने से पहले मैं आपको कुछ टेक्निक्स बताता हूँ कैसे हम लोग वोकल को मिक्स करते हैं। दोस्तों जो मिक्सिंग प्रोसेस होता है उसमें सिर्फ 3-4 चीज़ें ही मेन होती है। सबसे पहली चीज़ आती है EQ। दोस्तों EQ अगर आप प्रॉपर तरीके से करते हो तो उससे ही आप एक अच्छा साउंड अचीव कर सकते हो। दूसरी चीज़ें आती है कंप्रेसर। कंप्रेसर क्या करता है कि आपके वोकल को जो अप डाउन रहती है या ऊपर नीचे होती रहती है आवाज़ें, उसको एक लेवल में कर सकता है। ये स्पेशली वोकल के लिए काफ़ी ज़्यादा इस्तेमाल होता है क्योंकि हमारी जो वोकल होती है हम कई बार बहुत तेज गा देते हैं, कई बार बहुत लो गा देते हैं, तो उसके हिसाब से हम यहाँ पे कंप्रेसर को यूज़ करते हैं। तो पहली चीज़ें हो गई EQ जो आपको गाने में यूज़ करना चाहिए। दूसरा हो गया कंप्रेसर जो आपको गाने में लगाना चाहिए, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट है जिसके बिना आप कोई भी सॉन्ग नहीं बना सकते। तीसरी इंपॉर्टेंट चीज़ है कि आपको ट्यूनिंग करना जरूरी है। कोई भी वोकल ले लो तो उसमें आपको ट्यूनिंग करना चाहिए। अब ट्यूनिंग के लिए अलग अलग सॉफ्टवेयर आप इस्तेमाल कर सकते हो, जैसे ऑटो ट्यून हो गया, और इसके अलावा बहुत सारे ब्रांड के ट्यूनिंग सॉफ्टवेयर आते हैं, तो आप उसको भी यूज़ कर सकते हो और ट्यूनिंग कर सकते हो। ये तीन चीज़ें काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जिसको आपको यहाँ पे यूज़ करना है। इसके बाद जितनी भी चीज़ें आती है, चाहे वो डीएजर हो गया, चाहे वो एक्साइटर हो गया, चाहे वो इमेजर हो गया, इस तरह की जितनी भी चीज़ें आती है वो अलग से आप यूज़ कर सकते हो और गाने को अच्छा बनाने के लिए यूज़ होता है। तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ मैंने क्या क्या प्लगइन्स इसमें यूज़ किए हैं। तो पहला प्लगइन्स मैंने यहाँ पे नॉइज़ गेट यूज़ किया है, जिससे हमारा जो नॉइज़ था वो वोकल से ख़त्म हो गया। दूसरा मैंने EQ use किया है। EQ यहाँ पे आप देख सकते हो कि मैंने कुछ फ्रीक्वेंसीज में कट किए हैं। तो EQ में मैंने यहाँ पे क्या किया है, सिंपली एक लो कट लगाया है जो आप देख सकते हो 22 dB का है, 12 dB का स्लोप डाला है और यहाँ पे 3 कट मैंने लगाए हैं। ये इसलिए लगाए हैं कि उसमें नाक की जो आवाज़ होती है उसकी साउंड आ रही थी, तो उसको कट करने के लिए यहाँ पे मैंने इसको यूज़ किया है। फिर उसके बाद यहाँ पे चैनल EQ मैंने लगाया था और चैनल EQ का सेटिंग्स इस तरह से आप देख सकते हो क्या कुछ सेटिंग्स है वोकल के हिसाब से। और उसके बाद फिर मैंने ऑटो ट्यूनिंग किया था, ऑटो ट्यूनिंग इस तरह से मैंने लगाया था और रिटर्न स्पीड को मैंने यहाँ पे कम करके रखा है क्योंकि मैं रोबोटिक साउंड यहाँ पर नहीं डालना चाह रहा था अपने वोकल के अंदर। और उसके बाद मैंने यहाँ पे कंप्रेसिंग किया है और कंप्रेसिंग के बारे में मैंने आपको बता ही दिया कि कंप्रेसिंग का क्या काम होता है। तो इतना प्लगइन्स ऑन करने के बाद सुनते हैं कि अभी कैसी साउंड आ रही है।
तुम्हें कोई और देखे तो जलता है दिल, बड़ी मुश्किलों से फिर।
और यहाँ पर मैंने डीएजर यूज़ किया है, डीएजर 2 जो लॉजिक प्रो का अपना स्टॉक प्लगइन्स है। और यहाँ पर मेल वोकल वाइड बैंड का प्रीसेट मैंने यूज़ किया था और यहाँ पर थ्रेशोल्ड मैंने इसको सेट किया था। डीएजर का काम क्या होता है, डीएजर का काम होता है जैसे सिस सिस इस तरह की जो साउंड होती है वो उसको कम कर देता है। और इसके बाद एक मैंने अलग से प्लगइन यूज़ किया है जो है माइक मोड। और माइक मोड में यहाँ पे न्यूमन TLM 103 का मैंने एक प्रीसेट यूज़ किया है जिससे हमारी वोकल थोड़ी सी अच्छी लगे। इसको बंद करके और सुनाता हूँ और फिर इसको ऑन करके सुनाता हूँ
तुम्हें कोई और देखे तो जलता,
और इसको ऑन करके सुनाता हूँ।
तुम्हें कोई और देखे तो जलता है दिल।
तो अगर आपके पास एक अच्छा हेडफोन होगा या अच्छा मॉनिटर स्पीकर में सुन रहे होगे तो आपको डिफरेंस समझ में आएगा। फिर यहाँ पे एक मैंने प्लगइन्स यूज़ किया है जो ट्रैक को थोड़ा सा वाइड करने के लिए यूज़ किया है, डायरेक्शनल मिक्सर यूज़ किया है।
तुम्हें कोई और देखे तो जलता है दिल।
और लास्ट में मैंने यहाँ पर फ्रेश एयर यूज़ किया है, जिसके बारे में आप सभी को तो पता ही होगा। ये फ्रेश एयर का काम बहुत ही अच्छा है, तो मैंने इसको यूज़ किया है थोड़े से मिड में और थोड़े से हाई में, और इससे हमारा थोड़ा सा सिग्नल बूस्ट हो जाता है और हमें एक अच्छा जो है वोकल सुनने को मिलता है।
तुम्हें कोई और देखे तो जलता है।
और उसके बाद फिर मैंने यहाँ पे रिवर्ब डिले यूज़ किया है, तो मैं यहाँ से इसको ऑन कर देता हूँ। ये मैंने सबसे पहले क्रोम रिवर्ब यूज़ किया है।
तुम्हें कोई और देखे तो जलता है दिल।
और इसको मैंने साइड चेन कर रखा है, इसलिए जहाँ जहाँ पे वोकल आएगा वहाँ वहाँ पे हमारा जो रिवर्ब है वो दब जाएगा और जहाँ पर नहीं होगा वहाँ पे थोड़ा सा ज़्यादा इफेक्ट डालेगा। फिर मैंने यहाँ पर एक और इफेक्ट यूज किया है सेंड ट्रैक के अंदर और यहाँ पर मैंने स्टूडियो डिले यूज़ किया है और उसके बाद कैसा लग रहा है ये आप सुन सकते हो।
तुम्हें कोई और देखे तो जलता है दिल,
और लास्ट में मैंने यहाँ पे एक और प्लगइन्स यूज़ किया है जो KSHMR का एसेंशियल रिवर्ब प्लगइन्स है और इसको भी मैंने साइड चेन किया हुआ है।
तुम्हें कोई और देखे तो जलता है दिल, बड़ी मुश्किलों।
तो अभी मिक्सिंग में कितना आउटपुट आ रहा है वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर आप जो है आउटपुट 1 2 देख सकते हो।
तुम्हें कोई और देखे तो जलता है दिल, बड़ी मुश्किलों से फिर।
तो आउटपुट आप देख सकते हो -14 dB के आसपास आ रहा है। और उसके बाद इसमें आप मिक्सिंग करोगे तो मिक्सिंग के ऊपर अभी ये वीडियो नहीं है, लेकिन इसमें मैंने जो प्लगइन्स लगाया वो आप देख सकते हो। यहाँ पर मैंने किस तरह से क्या लगाया और उसके बाद आउटपुट आपका इस तरह से आ रहा है।
तुम्हें कोई और देखे तो जलता है दिल, बड़ी मुश्किलों से फिर संभलता है दिल। क्या क्या जतन करते हैं तुम्हें क्या पता, ये दिल बेकरार कितना ये हम नहीं जानते, मगर जी नहीं सकते तुम्हारे बिना।
तो I hope कि आपको समझ में आया होगा कि मैंने कौन कौन सा प्लगइन्स यूज़ किया है। और अगर मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में।